नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel being doctor official में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NEET 2020 काउंसलिंग के स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में कि क्या होता है ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड और कैसे इसमें हम अप्लाई करते हैं, क्या इसमें लो मार्क्स पर भी गवर्नमेंट सीट मिल जाती है, ठीक है, और कितनी सीट्स इसमें वैकेंट रह सकती है और क्या CutOff रह सकता है स्ट्रे वैकेंसी राउंड का। तो ये complete detail stray vacancy round के बारे में इस एक वीडियो में आपको मिलने वाली दोस्तों। तो ये काफ़ी यूजफुल और इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए, बिल्कुल भी स्किप मत करना इस वीडियो को और पूरा देखना दोस्तों, है ना। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस एक वीडियो में देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आए इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि सबसे लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स NEET 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म, आपके लिए लेकर आया है project climax, prepare with the best for NEET 2021। यहाँ पर आपको Unacademy के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा लाइव क्लासेस ली जाएगी, जिसमें प्रणव सर लेंगे आपकी बायोलॉजी की क्लासेस, तमन्ना मैम लेंगे आपकी फिजिक्स की लाइव क्लासेस, जिसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ साथ आपको डीपीपीएस भी सॉल्व कराई जाएगी, और रवि प्रकाश सर लेंगे आपकी केमिस्ट्री की लाइव क्लासेस। और दोस्तों ये सेशन जो है, ये क्लासेस जो है स्टार्ट हो चुकी है 16 दिसंबर से, और ये हर रोज़ यानी everyday 4 PM to 7 PM ये क्लासेस रहती है आपकी। तो दोस्तों ये स्टार्ट हो चुकी है और अगर आपकी कोई क्लास छूट भी गई है, अगर आपकी छूट भी जाती है तो आप इन्हें जो है रिकॉर्डेड लाइव क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये सारे सेशन, ये सारी क्लासेस जो हैं आपके, ये कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है। तो दोस्तों देर किस बात की, जल्दी से जाइए और एनरोल कीजिए। एनरोल करने के लिए दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों इन लाइव फ्री लाइव क्लासेस को आप Unacademy के लर्निंग ऐप से अटेंड कर सकते हैं। अकेडमी लर्निंग ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर से अपने मोबाइल में इंस्टॉल कीजिए और इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों इसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अपना साइन अप करना होगा। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कीजिए। मोबाइल नंबर आपने जो एंटर किया है वहाँ पर उस पर ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर ओटीपी एंटर कीजिए। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको अपनी स्ट्रीम चूज़ करनी होगी, तो आप यहाँ पर NEET यूजी चूज़ कीजिए और फिर आप जो है इन क्लासेस को, सभी फ्री लाइव क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप से। तो दोस्तों बिना देर किए एनरोल कीजिए और अपने NEET 2021 की प्रिपरेशन को बूस्टअप कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या होता है ये stray vacancy round, what is stray vacancy round and when it will start, यानी कब स्टार्ट होता है स्ट्रे वैकेंसी राउंड। तो दोस्तों आपको बता देता हूँ कि जैसे अभी MCC का ऑल इंडिया काउंसलिंग का जो मोपअप राउंड था, मोपअप राउंड का अब रिजल्ट आ गया है, उसके बाद उसकी रिपोर्टिंग होगी, ठीक है ना, यानी 18 से लेकर 26 तारीख तक, 18 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर तक इसकी रिपोर्टिंग रहेगी मोपअप राउंड की। उसके बाद दोस्तों जो मोपअप राउंड होता है उसके बाद कुछ सीटें जो है वैकेंट रह जाती है ड्यू टू नॉन ज्वाइनिंग, ठीक है ना, कोई अगर स्टूडेंट उसमें ज्वाइन नहीं करता तो वो कुछ सीटें वैकेंट रह जाती है। उसके लिए ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड कहलाता है। स्ट्रे वैकेंसी राउंड ये अलग कैसे है, तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि जितनी भी सीट्स वैकेंट है तो अब उसके लिए MCC Counselling नहीं कराती है, उसके लिए अब संबंधित जो भी डीम्ड यूनिवर्सिटी है या फिर सेंट्रल इंस्टीट्यूट है, ठीक है ना, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है या फिर जैसे एम्स हो गया, BHU and JIPMER है, वो सब अपने स्तर पर इस काउंसलिंग को कराते हैं। और ये कब स्टार्ट होगी तो आपको बता देता हूँ, एक सेकेंड।
तो आप यहाँ देख सकते हैं शेड्यूल यहाँ पर नीचे नीचे लिखा हुआ है transfer of non reporting and non joining vacant seat to deemed university, central university, ESIC, AIIMS, JIPMER for stray vacancy round from 27 December to 31 December. तो दोस्तों ये जो काउंसलिंग है स्ट्रे वैकेंसी राउंड की वो 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर के बीच में कंडक्ट की जाएगी, ठीक है ना। इनको ट्रांसफर कर दी जाएगी संबंधित इंस्टीट्यूट्स को, ये अपने स्तर पर ट्वेंटी सेवन से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बीच ये काउंसलिंग कंडक्ट कराएंगे। मोपो राउंड जो है दोस्तों ट्वेंटी सिक्स को एंड हो जाएगा, उसके बाद में ट्रांसफर कर दी जाएगी सीट्स। अब बात कर लेते हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना होगा स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, how to apply for stray vacancy round. तो यहाँ पर दोस्तों जो भी मोपो राउंड के बाद जितनी सीट्स वैकेंट रह जाएगी उसकी जो है पूरी लिस्ट आ जाएगी कितनी वैकेंट है संबंधित इंस्टीट्यूट में, कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी सीट्स वैकेंट है आफ्टर मोपो राउंड, उसकी लिस्ट आ जाएगी MCC की वेबसाइट पर, ठीक है ना। तो आपको MCC की वेबसाइट को विजिट कर लेना है। MCC की वेबसाइट पर दोस्तों कैंडिडेट्स की लिस्ट भी आती है कि कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं वो ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड में। और ये लिस्ट ना संबंधित इंस्टीट्यूट्स को भी फॉरवर्ड कर दी जाती है कि जैसे एम्स है तो एम्स को ये फॉरवर्ड कर जाए जो है इस लिस्ट को फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, जिपमर ऐसे ही जिपमर को कर दिया जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी और डीम्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, डीम्ड यूनिवर्सिटी को भी ये ट्रांसफर कर दी जाएगी ये लिस्ट, ठीक है ना। अब उन कैंडिडेट्स की लिस्ट वो अपनी वेबसाइट पर भी पब्लिश करेंगे कि ये भाई ये स्टूडेंट्स है अपने जो है एलिजिबल है हमारे स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। अगर जैसे हम बात करें एम्स की, तो एम्स जो है अपने वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन डालेगा कि भाई इतने तारीख से इतनी तारीख तक ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड कंडक्ट किया जाएगा और इनको स्ट्रे वैकेंसी राउंड कंडक्ट किया जाएगा वो ट्वेंटी सेवन दिसंबर से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बीच में इनको इनको कंप्लीट करना होगा स्ट्रे वैकेंसी राउंड की सारी प्रोसेस। तो उस दौरान जो है अपनी अपनी वेबसाइट पर सभी आपको विजिट करना है, इन सभी की वेबसाइट जिसमें भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर एम्स की एम्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर एम्स में कोई सीट वैकेंट रहती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, तो आपको एम्स की जो वेबसाइट है उसको विजिट करना है, AIIMS exam dot O R G. जैसे ऐसे ही जिपमर की वेबसाइट होती है और बी एच यू हो गया जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ना, ए एम यू हो गया, उनकी उनकी जो है वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। डीम्ड यूनिवर्सिटी है कोई तो डीम्ड यूनिवर्सिटी की खुद की वेबसाइट होती है, ठीक है। तो आपको सभी की वेबसाइट को विजिट करते रहना है। आ, वो अपना नोटिफिकेशन डाल देंगे वेबसाइट पर, ट्वेंटी सिक्स के बाद में इनका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि हम स्ट्रे वैकेंसी राउंड कराएंगे। उसके लिए उन वेबसाइट पर जाकर आपको उसके लिए अलग से रजिस्ट्रेशन कराना होता है दोस्तों, फिर से रजिस्ट्रेशन कराना होगा आपको, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन के साथ हो सकता है वो फ़ी भी पे करना पड़े आपको, पेमेंट करना पड़ता है उसके लिए। और उसके बाद क्या होता है, ये शेड्यूल उस शेड्यूल अपना जो है पब्लिश कर देते हैं कि भाई ऑफलाइन होता है ये सब, वहाँ पर आपको प्रेजेंट रहना पड़ता है, ठीक है। तो ये अप्लाई करने का प्रोसेस रहता है कि आपको उसी वेबसाइट पर अप्लाई करना होगा, फिर से रजिस्ट्रेशन कराना होगा, अपनी डिटेल भरनी होगी और केवल वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जिसकी लिस्ट में नाम होगा कि भाई ये कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, क्योंकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड में केवल वही कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं दोस्तों जिन्हें अब तक किसी भी राउंड में कोई सीट नहीं मिली है, चाहे आ, आ, किसी भी राउंड में कोई सीट नहीं मिली है। अगर मान लीजिए आप में से किसी को भी सेकंड राउंड मोप राउंड इनमें सीट मिल गई थी तो आप एलिजिबल नहीं होंगे अगर आपने कहीं पे भी सीट छोड़ी थी तो, ठीक है। तो ये बात कर ली हमने कैसे आपको अप्लाई करना होगा वैकेंसी स्ट्रे वैकेंसी राउंड में।
यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि दोस्तों जब आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए रिपोर्ट करते हैं तो वहाँ पर आपको सारी फॉर्मेलिटी एक ही दिन में उसी समय करनी होती है, यानी अपने सभी डॉक्यूमेंट्स जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो लेके जाने पड़ते हैं। साथ ही आपको उसकी फ़ी पेमेंट जो भी उसकी ट्यूशन फीस है वो सब वहाँ पर पे करनी होती है। तो उसके हिसाब से आपको जो भी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए, ठीक है, तो उसको आप कॉन्टेक्ट ज़रूर कर लें कि भाई क्या उसका जो फीस पेमेंट है, कैसे क्या मोड रहता है, तो सब कुछ आप पूछ लें, कॉन्टैक्ट कर लें उससे पहले, जाने से पहले, ठीक है। यहाँ पर सब ऑफलाइन ही होता है सिस्टम, कोई ऑनलाइन नहीं होता। आपको केवल रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना होगा, उसके बाद जो शेड्यूल होगा वो फॉर्म वॉर्म जो आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म होता है वो उसकी जो है कॉपी लेके जो है अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ वहाँ पर रिपोर्ट करना होता है। वहाँ पर मेरिट के आधार पर जो है आपका अलॉटमेंट प्रोसेस चलता है। अब बात कर लेते हैं कि कितनी सीट्स वैकेंट रह सकती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। तो दोस्तों कितनी सीट्स वैकेंट रहेगी इसका पता तो MCC का जो मोपो राउंड है उसका कंप्लीट हो जाने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि अभी 26 दिसंबर तक इसकी रिपोर्टिंग है मोपो राउंड के लिए। उसके बाद में MCC अपने वेबसाइट पर अपलोड कर देगा कि कौन सी इंस्टीट्यूट में कितनी सीट्स वैकेंट रह गई है मोपो राउंड के बाद में, तो, तो ये उसका पता चल जाएगा। लेकिन आपको बता देता हूँ कि इस साल काफ़ी कम सीट जो है वैकेंट रहने का चांसेस है, क्योंकि इस साल जो है दोस्तों एम्स और जिपमर की काउंसलिंग भी MCC ही कंडक्ट करा रहा है। लास्ट ईयर क्या होता था, एम्स खुद की काउंसलिंग कराता था, MCC का मोप राउंड चलता था, तो स्टूडेंट दोनों में पार्टिसिपेट करता था। ऐसे में उसको दोनों जगह अगर सीट मिल जाती थी, मान लीजिए उसको मोप राउंड में भी मिल गई ऑल इंडिया के थ्रू और एम्स में भी सीट मिल गई, तो दोस्तों वो क्या करता था, मोप राउंड में जो सीट मिली है ऑल इंडिया कोटा के थ्रू वो जो है छोड़ करके एम्स में एडमिशन ले लेता था, क्योंकि उसके अच्छा एम्स मिल गया तो वो उसमें चल जाता था। तो ऐसे में क्या है, जो उसको ऑल इंडिया के थ्रू जो सीट मिली वो वैकेंट रह जाती थी, तो ये कारण था वैकेंट रहने का। लेकिन इस बार क्योंकि एम्स और जिपमर की काउंसलिंग भी MCC ही करा रही है, तो इस बार कम चांसेस है कि वो सीट वैकेंट रहेगी सीट, है ना, और काफ़ी कम सीट वैकेंट रहने का अनुमान है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या इस स्ट्रे वैकेंसी राउंड में लो मार्क्स पर भी गवर्नमेंट सीट मिल जाती है। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि स्ट्रे वैकेंसी राउंड में जो है काफ़ी कम मार्क्स वालों को भी गवर्नमेंट सीट मिल जाती है, काफ़ी जो है उनका लक चल जाता है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आपको बताता हूँ। वैसे ही जो है अच्छे इंस्टीट्यूट की बात करें हम, उनमें वैसे गिनती की सीट्स बचती है, मतलब दो चार पाँच ऐसे सीट्स मिलती है। जैसे बात करें एम्स की या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे B H U A M U की बात करें हम, जिपमर की बात करें, तो इनमें गिनती की सीट्स बिल्कुल वैकेंट रहती है, मतलब ना के बराबर एक या दो या तीन ऐसे तीन चार ऐसे सीट्स बचती है। तो दोस्तों वैसे ही जो है काफ़ी कम सीट होती है। ऐसे में क्या है कि जिन स्टूडेंट्स का दो तीन चार नंबर से होता होता रह जाता है ऑल इंडिया के थ्रू, तो वो स्टूडेंट पहुंच जाते हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। तो ऐसे में ऐसा तो बिल्कुल नहीं है कि बिल्कुल लो मार्क्स वाले को भी गवर्नमेंट सीट मिल जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। स्टूडेंट पहुँच जाते हैं वहाँ पर और वहाँ पर उनको अलॉटमेंट मिल जाता है और मेरिट के आधार पर एडमिशन होता है, ठीक है। CutOff क्या रहेगा इसकी बात करें तो यार दोस्तों CutOff भी इसका वैसे बात करें अगर ऐसे अच्छे इंस्टीट्यूट्स की जैसे एम्स सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की, तो यार ऐसे में जो है CutOff तो काफ़ी मतलब है ना ऐसे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन तीन चार से पाँच नंबर का ज़रूर फ़र्क पड़ सकता है इसमें। मतलब ऑल इंडिया का जो CutOff रहा था मोपो राउंड का, उसका चार से पाँच नंबर का जरूर फ़र्क पड़ सकता है, इस पर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन हाँ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ और वगैरह की बात करें तो क्योंकि वहाँ पर स्टूडेंट को खुद जाना पड़ता है और उनकी जो फीस भी ज़्यादा रहती है तो कम स्टूडेंट पहुँचते हैं, लेकिन वो आसानी से मिल जाता है, वो वो उसकी बात नहीं कर रहे हम। लेकिन अच्छे इंस्टीट्यूट की बात करें जैसे एम्स की, जिपमर की, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ेगा CutOff का, लेकिन हाँ पाँच से छः नंबर का, चार से पाँच, पाँच से छः नंबर, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है।
तो ये बात कर ली हमने कट ऑफ की और लो मार्क्स पर जो आपका है। अब बात करें दोस्तों कि कुछ मिथ्स है आपके स्ट्रे वैकेंसी राउंड में, काफ़ी सारे स्टूडेंट में मिथ्स रहते हैं कि सर इसमें जो है पहले जो अप्लाई कर देता है उसको सीट मिल जाती है पहले, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये मिथ है कि स्टूडेंट सोचते हैं कि यार मैं पहले अप्लाई कर दूंगा तो मुझे मैं पहले पहुंच गया वहाँ पर, ठीक है। काउंसलिंग का जब शेड्यूल था मैं पहले पहुंच गया तो मुझे पहले सीट मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, ये एक तरह का मिथ है। वहाँ पर जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड में भी मेरिट के आधार पर ही सीट का अलॉटमेंट किया जाता है। आप जितने जितने भी कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया होता है, ठीक है, उनको जो है मेरिट के हिसाब से बुलाते हैं वहाँ पर और वहाँ पर उनकी जो है चॉइस के अकॉर्डिंग सीट अलॉट की जाती है। तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि जो पहले आओ पहले पाओ टाइप कुछ नहीं है, ठीक है ना। मेरिट के आधार पर ही सब कुछ अलॉटमेंट होता है और वहीं पर ही उसे डॉक्यूमेंट सबमिट करके अपना एडमिशन मिल जाता है। तो ये था दोस्तों कंप्लीट डिटेल मैंने आपको बता दी स्ट्रे वैकेंसी राउंड के रिगार्डिंग, और कंप्लीट आपका जो है सारे डाउट सोल्व हो गए होंगे आई थिंक। तो दोस्तों अभी वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो दोस्तों अभी वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।